हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का राजस्थान एकेडमी पर। मैं प्रवीण सिंह आप सभी लोगों के साथ में, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, लगातार विभिन्न प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए जुड़ा रहता हूं। उसी श्रृंखला में एक नई वैकेंसी DRDO यानी defence research and development organisation के द्वारा वैकेंसी निकाली गई है। 1000 प्लस पोस्टें हैं, एक हज़ार इकसठ वैकेंसीज है, जिसके अंदर अलग अलग पोस्टें हैं। और आपको पहले ही बता दूं, आप चाहे टेंथ पास हैं, चाहे ट्वेल्थ पास हैं, चाहे आप ग्रेजुएट ग्रेजुएशन कर रहे हैं या ग्रेजुएट हैं या आप पोस्ट ग्रेजुएट हैं, सभी के लिए इसके अंदर पोस्टें दी गई है। तो मैं आपको सभी पोस्टों के बारे में कंप्लीट डिटेल में बताने वाला हूं। और जिनका भी एक ये सपना होता है, कुछ बच्चों का आप कह सकते हैं, जो कि ये चाहते हैं कि हम जो है DRDO के अंदर है या इसरो के अंदर है या आपका जो है कोई एयरफोर्स, एनडीए, नेवी, इनके अंदर जो है जा कर के काम करें और देश के लिए कुछ करके दिखाएं, तो आपके लिए एक मौका है बहुत ही शानदार। और एक हज़ार इकसठ वैकेंसीज कम नहीं होती है, तो आप जो है अपने दम पर जो है इसके अंदर घुस सकते हैं। और मैं आपको एक एक पोस्ट के बारे में, एक एक उसका सिलेबस, उसके क्या क्या एलिजिबिलिटी है, क्या क्या क्राइटेरिया रहने वाले हैं, सब डिटेल इसमें बताने वाला हूँ। देखिए, सबसे पहले आपको बता दूँ कि क्रूशियल डेट ऑफ एलिजिबिलिटी, तो एलिजिबिलिटी जो है आपकी वो सभी गिनी जाएगी सात दिसंबर दो हज़ार बाईस से, ठीक है। और ओपनिंग डेट आपकी जो एडमि आपकी जो फॉर्म है, एप्लीकेशन फॉर्म्स जो फिल करने की डेट है, वो सात नवंबर दो हज़ार बाईस से स्टार्ट हो गए हैं, सात तारीख से। और क्लोजिंग डेट यानी कि एप्लीकेशन की लास्ट डेट है सात दिसंबर, यानी जब आप फॉर्म फिल कर रहे हो, ठीक है, जिस तारीख की एंड तारीख है ना आपकी, वो क्या है, सात दिसंबर है। तो सात दिसंबर तक आपके पास में जो भी मैं आगे आपको बताने वाला हूँ एलिजिबिलिटी, वो कंप्लीट हो जानी चाहिए। सात दिसंबर के बाद में नहीं होनी चाहिए, सात दिसंबर से पहले पहले आपके पास में वो सभी योग्यताएं आ चुकी हो, ठीक है। चलिए, तो आपको एग्ज़ाम डेट पता चल गई है, मतलब आपकी फॉर्म फिल करने की डेट पता चल चुकी है, कब से कब तक भरना है, ठीक है। चलिए अब अपन बात करते हैं क्वालिफिकेशंस की। तो सबसे पहले बात करेंगे, पहली पोस्ट जो इसके अंदर है वो है जूनियर ट्रांसलेशन ऑफिसर। किसकी है? जूनियर ट्रांसलेशन ऑफिसर की। इसके अंदर एजुकेशनल अगर क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो है मास्टर डिग्री होनी चाहिए आपके पास में हिंदी या इंग्लिश में, ठीक है, इन हिंदी या English with Hindi and English as compulsory और elective subject at the degree level.
आपके पास में मास्टर डिग्री होनी चाहिए हिंदी या इंग्लिश मीडियम किसी में भी, लेकिन साथ में हिंदी या इंग्लिश एक एज ए सब्जेक्ट आपकी कंपलसरी या इलेक्टिव सब्जेक्ट आपकी होनी चाहिए, या फिर आपके पास में मास्टर डिग्री होनी चाहिए in any subject with Hindi as medium of instruction and examination with English as compulsory subject at degree level. मतलब आपके पास में अल्टीमेटली यही है वापस से कि मास्टर डिग्री के अंदर आपके अगर हिंदी सब्जेक्ट है तो एज ए मीडियम जो है आपका इंग्लिश के साथ में होनी चाहिए, जो आपकी कंपलसरी सब्जेक्ट है वो, ठीक है। फिर तीसरी आपकी एलिजिबिलिटी है कि bachelor degree with Hindi and English as a main subject और either of the two as medium of examination and other as a main subject plus recognise diploma, diploma और certificate course in translation from Hindi and English, vice versa of two years experience translation work from Hindi and English, ठीक है, ये सब। तो ये ये कह रहा है कि अगर आपके पास में मास्टर डिग्री नहीं है, केवल ग्रेजुएशन डिग्री है, ठीक है, तो ग्रेजुएशन डिग्री की कंडीशन भी वही रहेगी कि या तो आपने Hindi as a main subject है तो इंग्लिश आपके एग्जामिनेशन की जो है मीडियम होना चाहिए, या इंग्लिश है तो हिंदी मीडियम होना चाहिए, या फिर हिंदी या इंग्लिश इन दोनों में से कोई एक सब्जेक्ट आपकी मेन कोर्स के अंदर होनी चाहिए। साथ ही साथ जो है आपके पास में एक सर्टिफिकेट या डिप्लोमा किया हुआ होना चाहिए ट्रांसलेशन का, जो हिंदी टू इंग्लिश और इंग्लिश टू हिंदी का, और दो साल का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए। और एज जो है आपकी तीस वर्ष से ऊपर नहीं हो, ठीक है। इसके बाद में आ जाता है सेकेंड स्टेप आपके, जो सेकेंड पोस्ट है वो है स्टेनोग्राफर ग्रेड फर्स्ट की। तो स्टेनोग्राफर के लिए आपकी बैचलर डिग्री मांगी गई है और कुछ नहीं है। स्किल टेस्ट आपका होगा जिसमें आपको डिक्टेशन होगा टेन मिनट का हंड्रेड वर्ड पर मिनट के हिसाब से, और ट्रांसक्रिप्शन होगा जो कि चालीस मिनट इंग्लिश में और ओनली ऑन कंप्यूटर, ठीक है। यहाँ पर भी एज तीस वर्ष से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। इसके बाद में बात आ जाती है आपके स्टेनोग्राफर ग्रेड सेकेंड की, ठीक है। ये भी इंग्लिश टाइपिंग के अंदर ही है, इसमें लेकिन मांगी है केवल ट्वेल्थ। क्या मांगी है? केवल ट्वेल्थ मांगी है। दस मिनट डिक्टेशन है अस्सी वर्ड पर मिनट के हिसाब से, और ट्रांसक्रिप्शन है इसके अंदर पचास मिनट, वो भी इंग्लिश में, और एज है अठारह से सत्ताईस साल के बीच में। कहाँ पर? अठारह से सत्ताईस साल के बीच में। अब देखिए दोस्तों, आपको बता दूं कि जो भी विद्यार्थी एलडीसी की तैयारी कर रहा है, है ना, उसके लिए यहाँ एक बहुत शानदार पोस्ट दी गई है जिसके बारे में मैं अभी आपको बताने वाला हूँ। उसमें आपको बेनिफिट मिल सकता है। कहाँ पर? तो देखिएगा, कि administrative assistant, administrative assistant, Hindi typing and English typing. तो आपको बता दूं एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट जो है वहां पर आपको ये फ़ायदा है कि एक तो इसकी जो क्वालिफिकेशन है वो ट्वेल्थ पास ही है, ठीक है। साथ ही साथ आपको हिंदी टाइपिंग करनी है तो हिंदी टाइपिंग वाले में आप फॉर्म फिल करिए, इंग्लिश टाइपिंग करनी है तो इंग्लिश टाइपिंग वाले में, ठीक है। तो English typing 35 words per minute मांगे गए हैं और स्किल टेस्ट हिंदी के लिए हिंदी टाइपिंग मांगी गई है 30 वर्ड पर मिनट, ठीक है। एज है 18 से 27, 18 से 27। तो जो एलडीसी की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए अच्छा सा मौका है, क्योंकि भाई वो भी 12वीं पास है, पहली बात उनको जब सीईटी की तैयारी करनी ही है और बाद में जाकर के टाइपिंग देनी ही है, तो क्यों ना DRDO के अंदर अगर हमारे एलडीसी वाले की बाद में लेट होता है तो हमें एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट बन जाए DRDO के अंदर ही, क्यों कोई घाटा थोड़ी है, सेम सैलरी टाइप का तो है, ठीक है। तो आप वहां पर भी ट्राई कर सकते हैं। तो जो एलडीसी की तैयारी कर रहे हैं वो एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट का फॉर्म जरूर भर सकते हैं। इसके बाद में इसी के साथ में स्टोर असिस्टेंट की और है, इसमें भी हिंदी टाइपिंग वालों के लिए अलग, इंग्लिश टाइपिंग वालों के लिए अलग है। बारहवीं पास बारहवीं पास ही मांगी गई है और इंग्लिश टाइपिंग में वही 35 वर्ड पर मिनट और हिंदी में 30 वर्ड पर मिनट, 18 से 27 एज, 18 से 27 एज। सिक्योरिटी असिस्टेंट ए, तो इसमें बारहवीं पास मांगी गई है, लेकिन फिजिकल फिटनेस और capability to undertake certain duties, मतलब जो आपकी ड्यूटीज़ वगैरह है वो आप ले सकें, इतने आप फिजिकली फिटनेस और कैपेबल होने चाहिए। जो क्या होगी ड्यूटीज़ वगैरह वो आगे है, ठीक है। 18 से 27 एज इसमें भी है। फिर आपके पास में अगर आप टेंथ पास हैं ओनली तो व्हीकल ऑपरेटर आप वो बन सकते हैं, टेंथ क्लास पास है तो। लेकिन इसमें कंडीशन क्या है कि आपके पास में टू व्हीलर का और थ्री व्हीलर का जो है क्या होना चाहिए आपके पास में, और हैवी व्हीकल्स वगैरह जो है आपके पास में ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए, वैलिड नॉलेज होना चाहिए आपको मोटर मैकेनिज्म के बारे में, ठीक है, मतलब थोड़ा बहुत आपको बाइक गाड़ी के बारे में जानकारी पूरी होनी चाहिए और एक्सपीरियंस भी होना चाहिए एटलीस्ट थ्री ईयर का। जो है इसमें एज सत्ताईस साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। फायर इंजन ड्राइवर की ज़रूरत है, वो भी टेंथ पास है, ठीक है, इसमें भी वही है, वैलिड आपके पास में ड्राइविंग लाइसेंस हो, आपको ट्रैफिक रेगुलेशंस का नॉलेज हो और फिजिकल फिटनेस और कैपेबिलिटी हो आपकी। 18 से 27 साल एज है। फायरमैन की है तो इसमें आपके इस सेकेंडरी स्कूल सर्टिफिकेट होना चाहिए, यानी कि आपका जो टेंथ स्टैंडर्ड है वो पास होना चाहिए, और वो भी किस के अकॉर्डिंग, टेंथ प्लस टू सिस्टम के अकॉर्डिंग, यानी कि आप टेंथ के बाद में ट्वेल्थ में पहुंचते हो। अलग अलग बोर्ड में अलग अलग रूल होते हैं, तो ऐसा नहीं है कि आप जो है डायरेक्ट टेंथ के बाद ग्रेजुएशन वगैरह में चले गए हो, ठीक है। तो टेंथ प्लस टू सिस्टम के अकॉर्डिंग आप टेंथ पास होने चाहिए और आपका फिजिकली फिटनेस और कैपेबिलिटी होनी चाहिए आपकी ड्यूटीज़ को लेकर के। अठारह से सत्ताईस साल इसमें भी एज मांगी गई है।
वैकेंसी की बात की जाए तो देख लीजिए जूनियर ट्रांसलेशन ऑफिसर की जो वैकेंसी है वो आपके यहाँ अलग अलग बता दी गई है। टोटल जो है तैंतीस पोस्टें हैं। स्टेनोग्राफर फर्स्ट ग्रेड की दो सौ पंद्रह पोस्टें हैं। स्टेनोग्राफर सेकंड ग्रेड की एक सौ तेईस पोस्टें हैं। एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट ए ग्रेड की आपके ए जो है उसकी है दो सौ पचास इंग्लिश की और हिंदी की है बारह। स्टोर असिस्टेंट ए इंग्लिश की है एक सौ चौंतीस और स्टोर असिस्टेंट हिंदी टाइपिंग की है आपके केवल और केवल चार पोस्ट हैं, ठीक है। और सिक्योरिटी असिस्टेंट ए की है इकतालीस पोस्टें और व्हीकल ऑपरेटर ए की है आपके पास में एक सौ पैंतालीस और फायर इंजन ड्राइवर की है अठारह पोस्टें और फायरमैन की है छियासी पोस्टें और टोटल इस प्रकार से आपके पास में एक हज़ार इकसठ पोस्टें दे रखी है, ठीक है। समझ में आ गई बात। चलिए अब बात करते हैं अपने आगे। तो नेक्स्ट आ जाता है आपके पास में आपके जो आपकी सर्विस के रूल वगैरह है, पोस्टिंग वगैरह है। तो आपको पहले ही यहाँ पर मैं बता देता हूँ, देखिएगा आप अभी ये देखिए टर्म्स ऑफ पोस्टिंग को लेकर के यहाँ क्लियर किया गया है कि candidates must give the their preference for posting to various stations related to the post code and code name in the application. तो आपसे जब फॉर्म फिल करवाया जाए तो आप इस जो आपके पास में ये नोटिफिकेशन है इसको लेकर के ज़रूर बैठें और इसके अंदर हर स्टेट का अलग कोड है और हर पोस्ट का अलग कोड है और आपकी प्रेफरेंस का जो आप किस डिस्ट्रिक्ट में पहले चाहते हैं, कौन से स्टेशन पर जाना चाहते हैं, उसके लिए यहाँ पर पूरा जो है आपको दिया गया है। तो आप उसी के अकॉर्डिंग फॉर्म फिल करें, ठीक है। तो ये आपके खुद की जो है जिम्मेदारी है, इसके अंदर कोई बताने वाली चीज़ नहीं है, ठीक है। चलिए बाकी ये सब जो है आप फॉर्म फिल कहाँ करेंगे तो DRDO की वेबसाइट पर करेंगे, वो इसमें दे रखा है। आपके एग्ज़ाम की सिटीज़ जो है तो मैं आपको बता दूं कि इसमें rajasthan के कौन से है, तो देखो भाई आपने पहले देख लेते हैं टोटल। आगरा है, अहमदाबाद है, औरंगाबाद है, बेंगलुरु है, भोपाल है, भुवनेश्वर है, चंडीगढ़ है, चेन्नई है, कोयम्बटूर है, देहरादून है, दिल्ली एनसीआर है, गोरखपुर है, गुवाहाटी है, ग्वालियर है, हैदराबाद है, इम्फाल है, ईटानगर है, जबलपुर है, जयपुर है। तो अपना एक तो जयपुर है, ठीक है, फिर जम्मू है, फिर अपना एक जोधपुर है, कानपुर है, कोची है, कलकत्ता है, लेह है, लखनऊ है, मुंबई है, नागपुर है, नासिक है, पानाजी है, आपके पटना है, पोर्ट ब्लेयर है, प्रयागराज है, पुणे है, रायपुर है, रांची है, सिलीगुड़ी है, आपका तिरुवनंतपुरम है, वाराणसी है, विजयवाड़ा है और आपका विशाखापट्टनम है। तो अपने दो है सेंटर पूरे rajasthan में, जयपुर और जोधपुर, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं तो आपके पास में अब फिजिकली फिटनेस वगैरह की बात कर लेते हैं। तो फिजिकली फिटनेस में देखिए जो आपकी जहाँ कहीं भी फिजिकली की बात की गई थी वहाँ पर हाइट आपके विदाउट शूज होनी चाहिए कितनी, एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर मिनिमम, ठीक है। फीमेल के लिए एक सौ सत्तावन और मेल के लिए एक सौ पैंसठ। चेस्ट जो है अनएक्सपेंडेड आपके होने चाहिए इक्यासी सेंटीमीटर मेल के और फीमेल के लिए कोई इसमें जो है नॉट एप्लीकेबल है ये। उसके बाद में चेस्ट एक्सपेंशन जो है वो आपका पाँच सेंटीमीटर होना चाहिए, फीमेल के कोई मतलब नहीं है इससे। वेट जो है पचास के जी मेल के लिए और पैंतालीस के जी फीमेल के लिए है। इसके बाद में फिजिकली डिफॉर्मली या बॉल लेग्स है, नॉक नी है या फ्लैट फुट है, तो वो सब आप समझ ही सकते हैं, तो इन सबको बाहर किया जाएगा। A maximum relaxation of 2.5 centimetre in height and in chest may be allowed for candidate belonging to hill areas, यानी कि जो आपके पर्वतीय क्षेत्र से आते हैं उनके लिए जो है ये एक्सपेंडेशन वगैरह चेस्ट वगैरह में थोड़ी सी छूट दी जा सकती है। मेडिकल स्टैंडर्ड की बात की जाए तो सिक्स बाय सिक्स आपका आइज़ होना चाहिए, ठीक है। और फिर फिजिकली आपका नो जो आपको कलर ब्लाइंडनेस होती है या नो लाइट वगैरह जो होता है, तो ये आपको पता ही है भाई, कॉमन सेंस की बात है। कोई अब जो है अगर आँख से या उसकी कुछ प्रॉब्लम है तो उनके लिए फिर जो है DRDO वगैरह में तो आप देश की सुरक्षा की बात होती है, तो उन्हें जो है अलग अलग पोस्टों में यहाँ पर बताया गया है कि आप इन इन में नहीं जा सकते, ठीक है। बाकी आप जो है दूसरी पोस्टों में अप्लाई करिए, यहाँ मत करिए DRDO में। तो फिर देखिए मेल कैंडिडेट के लिए फिजिकली की बात की जाए तो 1600 मीटर आपको सात मिनट के अंदर कंप्लीट करना है, रनिंग करनी है। और तिरसठ पॉइंट पाँच, साढ़े तिरसठ किलो का वजन लेकर के आपको एक सौ तिरासी मीटर चलना है, ठीक है, 96 सेकेंड के अंदर अंदर। ये केवल फायरमैन के लिए है। फिर तीन मीटर आपको वर्टिकल रॉप होगी, उसके ऊपर चढ़ना है और 20 आपको सिटअप्स करने हैं। 2.7 मीटर जो है आपको ditch and launching on both feet, मतलब आपको लंबा लॉन्ग जंप और ये जो है सब आपके होते हैं वो होने आपको करने आने चाहिए। फीमेल के लिए भी यही सिस्टम है थोड़ा सा, ठीक है। चलिए फिर अपने सिलेक्शन प्रोसेस बता दूं तो सबसे पहले आपका जो है टी I R one आपको पास करना पड़ेगा, जो कि आपका सी बी टी होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा। उसके बाद में आप फिजिकली या जो स्किल टेस्ट वगैरह होंगे, ठीक है। और फिर आपका जो स्कोर है सी बी टी वन के अंदर वो नॉर्मलाइज वगैरह किया जा सकता है, ऐसा इसमें कहा गया है। उसमें मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आएंगे। एग्जाम का मीडियम आपका हिंदी और इंग्लिश रहेगा, ठीक है। उसके बाद आप टी I R one जैसे ही क्वालिफाई करते हैं उसके बाद में आपको टी I R to के लिए बुलाया जाएगा। तो यही आपका पैटर्न रहने वाला है। अब बात करते हैं जो आपका सी बी टी वन होने वाला है या टी I R first जो आपका होगा उसके अंदर आपका सिलेबस क्या रहेगा, है ना, ये ज़्यादा ज़रूरी है ना अपने लिए, ठीक है। तो इसके बारे में जान लेते हैं। तो आपके देखिएगा पोस्ट कोड है zero three one, zero three zero one, उसके अंदर केवल हिंदी और इंग्लिश आएगी जो अस्सी नंबर की आएगी और एग्ज़ाम टाइम मिलेगा साठ मिनट, ठीक है।
बाकी जो है पोस्ट है उन सभी के लिए पिचहत्तर क्वेश्चन आएंगे, जो क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड यानी मैथ्स आएगी, रीजनिंग आएगी, जनरल अवेयरनेस आएगा और जनरल इंग्लिश आएगी। पिचहत्तर क्वेश्चन आएंगे, सॉरी पिचहत्तर मार्क्स का होगा और पिचहत्तर ही क्वेश्चन होंगे, साठ मिनट ही दिए जाएंगे। तो अब मैं आपको जो है ये देख लो जीरो थ्री जीरो वन जो पोस्ट है वो कौन सी है दिखा देता हूँ, इधर देख लीजिएगा आप, ये वाली, ये जो देखो जूनियर ट्रांसलेशन ऑफिसर जो है ना, इस पोस्ट के लिए हिंदी और इंग्लिश ही पढ़ना है। बाकी जो भी पोस्ट है आप फिल करते हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर असिस्टेंट की हो चाहे स्टोर असिस्टेंट वगैरह, तो उसमें आपको जो है आपकी मैथ्स रीजनिंग पढ़नी है, जनरल अवेयरनेस पढ़ना है और जनरल इंग्लिश पढ़नी है। तो मैथ्स अपनी हमारे यूट्यूब चैनल पर चली रही है, जनरल अवेयरनेस के अंदर आपकी जनरल साइंस जो है वो चली रही है, इंडियन ज्योग्राफी के वीडियोज़ अवेलेबल है आप देख सकते हैं, रीजनिंग के वीडियोज़ अवेलेबल है आप देख सकते हैं। उसके बाद में आपका स्किल टेस्ट और ये है, तो ये तो एक केवल क्वालिफाइंग नेचर का होगा, आपको पता ही है। और इसके बाद में जो आपका डिस्क्रिप्टिव पेपर भी होगा किसके लिए, तो जो आपका जूनियर ट्रांसलेशन ऑफिसर बनने जा रहे हैं जिनका कोड जीरो थ्री जीरो वन है, उनके लिए ट्रांसलेशन और ऐसे होगा जो दो सौ नंबर का होगा, एक सौ बीस मिनट दिए जाएंगे। तो अल्टीमेटली मैं आपको यही बताना चाहता हूँ कि जो भी आप एलडीसी की तैयारी कर रहे हैं, सेम पैटर्न है असिस्टेंट एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट का और स्टोर असिस्टेंट का, तो आप आसानी से इसका फॉर्म फिल करिएगा और इसकी भी तैयारी कर सकते हैं। सेम सिलेबस है, मैथ्स है, रीजनिंग है और जनरल अवेयरनेस है और जनरल इंग्लिश है। ठीक है, समझ में आ गई बात, क्लियर है आप सभी लोगों के लिए। तो ये थी आपके लिए जानकारी। अगर आप लोगों की जानकारी अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलें और इसे अपने दोस्तों के साथ में ज़रूर शेयर करिएगा। धन्यवाद।